तो यह financial year 2022 और 2023 का end था जिसमें हमने जो कई साइर procurement है order placement है वो देखे है MOD के तरफ से तकरिबन कल तक 17 के राउंड जो orders है वो MOD के दोरा प्लेस किये गए हैं जिसको हमने ग्राफिक पर प्रेजिन किया था यहां पर उसी process में एक कोज order की placing है वो की गई है MOD के दोरा जिसमें जो contract का worth है वो 470 करोड के राउंड है Contract sign किया गया है Ultra Dimension Private Limited के साथ बेसिकल यह जो company है वो Indian Navy के जो naval aircraft yard हैं गोआ और कोची में उनको modernize करेंगे अप्ग्रेड करेंगे तो यह जो naval aircraft yard है यह basically जो इंडियन Navy के naval aircraft है arrow engine है या फिर जो भी test equipment है उनको service और repair करता है तो अगर आगे चलके Navy यह प्लान कर रही है कि जो state of the art technique को वो acquire कर और operate करे तो उस condition में जो आपकी repair facility है उसका अप्ग्रेड होना भी crucial है और इस point को देखते हुए यह जो contract है वो sign किया गया है क्योंकि इंडियन Navy के aircraft को लेके हम सब भी aware है कि आने वाले time में एक जो माचीबीफ का contract है carrier based aircraft के लिए वो देखा जा रहा है और वहाँ पर जो edge है वो अभी रफाल M को है उसको लेकि जो final order की placing है वो जल्दी आपको दिखे कि 26 के नंबर में तो उन सब को anticipate करते हुए जो यह जो repair facility है इसको upgrade किया जा रहा है यह और भी automated हो जाएंगे जो machinery है वो बढ़ जाएंगी और जो composite repair bay है वो दिया जा रहा है इसले यहाँ पर जो project है वो 1.8 lakh जो man days है उसका employment create करेगा अगरे तीन सालों तक इसले यहाँ जो total है contract का वो तकरीबन $8 billion के around है और दो और जो key procurement है वो कल रह गये थे जिसमें जो पहला था वो next generation offshore patrol vessel है जिसके जो category है वो by Indian IDDM category है और इस तरह के तकरीबन 11 vessels है वो बनाए जाएंगे GSL और GRSC कोलकता के द्वारा contract की जो लागत है 11 vessel के लिए 9781 करोड की है तो इस 11 में से जो साथ होंगे वो GSL design develop or manufacture करेगी तो जो चार patrol vessel होंगे वो GRSC बनाएगी delivery की बात करोगे तो Cumminsmen 26 में तो technically आप कह सकते हो कि तीन साल बाद जो पहला vessel हो वो deliver किया जाएगा GSL के द्वारा इस तरह के वसल की रोल की बात करोगे तो एक vast roll इस्तेमाल किया जाएगा Indian Navy के लिए यह Coast Guard का vessel नहीं है Indian Navy का है और उस दीज को देखते हो जो weapon का integration होगा वो वैसे ही किया जाएगा एक जो model है वो अभी हाली में हमें देखने को मिला था Goa Shepard Limited के द्वारा तो यहाँ पर जो एक advanced offshore patrol vessel है वो showcase किया गया था और जो इस तरह का patrol vessel होगा anti-piracy counter-infiltration जो anti-poaching, anti-trafficking है evacuation role हो गया या फिर जो SAR role है search and rescue operation वहाँ पर इस्तमाल किया जाएंगे और जो भी आपके offshore asset है उनको protect करने के लिए इस्तमाल किया जाएंगे तो जो displacement है इसका वोटकु 1300 टन के एराउंड रहने वाला है weapon में इसके पास SRGM रहेंगे जो 21630 है वो यहाँ पर 2 की नमबर में रहेंगे decoy system रहेगा और एक जो helicopter है वो यहाँ पर रहेगा जो अगला vessel है वो एक next generation missile vessel है NGMV है तो इस तरह के जो 6 NGMV है वो deliver किये जाएंगे CSL के द्वारा और यह contract की जो लागत है वो 9,805 करोड की है औ की जो design है वो अल्रेडी हो चुकी होगी NGMV की बात करोगे तो यह heavily armed रहेंगे basically यह missile boat का प्रारूप है जिसके पास जो stealth feature है वो रहेगा high speed पे run कर पाएगा और जो offensive capability है offensive weapons है वो यह carry करेगा जैसे कि आपके ब्रमोस है वो 4-8 के नमबर में carry करेगा तो जो इसका primary role है वो offensive role ह है offensive शमता आपको देना आपके enemy के वार्शिप है उनके अगेंस्ट तो इसके जो target है वो आपके enemy के वार्शिप रहेंगे और जो आपको land attack करना है वो कर सकते हो जैसे कि inner navy ने लास time किया था कराची हाबर पे तो जो उस तरह के attack होंगे वो यह perform कर पाएगा एक और लंबी द पाऊगे तो जो स्टेट ऑफ मलक्का है या फी जो स्टेट ऑफ हार्मूज है जहां से जातर जो commercial ship है वो पास होते हैं Chinese ship तो इस तरह के area को आप check में रख पाऊगे defensive rule की बात करोगे तो जो local naval defense है वहाँ पे इस्तमाल किया जा सकेगा और जो भी आपके offshore facility है asset है वहाँ पे डिप्लय कर ही पाऊगे तो यह दोनों ही वार्शिप मिलके तकरीबर जो 160,000,000 man days है उनका job creation करने जा रहा है अगले साथ से 9 सालों में लाले studio में इतना है जाए हो झालों में लाले जाए हो